के आपके अला प्रोड़क्त है आपके लिए आज एक नॉन्स्टेक कोटिंग वाला पैन और और दिखाती हूँ मैं आपको कि कैसा है ये, कौनसे ब्राइंड का है ये, पहले इसकी अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बॉक्स दिखा दूँगी तैकि उसको मूव करना एजी रहे क्योंकि पैन काफी है तो ये है हमारा पैन और आल्डा कमपनी का है य यहां पर ब्रांड नेम देखते हैं आल्डा और प्रेमियम नॉन्स्टिक कुक्वेर है ये, थ्री लियर नॉन्स्टिक कोटिंग है इस पर और सेरेमिक का भी यूज किया गया है इस पर टू इयर्स की वारेंटी है तो डेफिनेटली क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाल तो दाट मेंज की काफी क्वालिटी प्रोडक्ट उन्होंने बनाया है और यह देखिए त्री 5 mm थिक है यह और 28 cm की डायमेटर का क्रीप मैन है क्रीव एक टाइप के डिश होती है बट इस पर आप कोई भी पराथा या चीला बना सकते हैं पी एफ ओ फ्री है यह पी एफ ओ आपकी बॉड़ी के लिए तो यह उसे फ्री है तो हेल्दी है यूज करने के लिए अच्छा है और इंडक्शन कोकिंग के लिए किसी भी तरीकी की कोकिंग आप इस पर कर सकते हैं देखिए इसमें इचे पिक्चर्स के त्रू मेंशन भी किया गया है डिश्वाशर सेफ है यह और इंडक्शन बेस कोकिंग भी हो सकती है इस पर बेस कोकिंग अंडर्व ऐसका रूह मुझे यह डिस्काउंट में मिला है अराउंड फूर्टीन हंडर्र रूपीज का इस पर जो भी दिस्क्रिप्शन मेंशन है वाप देख सकते हैं अच्छे से हीट डिस्ट्रिब्य होती है ऐसा नहीं है कि हीट जो है वो सिर्स एंटर में है पूरे पैन पर अच्छे से हीट जो है वो डिस्ट्रिब्यूट होगी और देखे थ्री लेयर कोटिंग है और एंड में अलिम्यूनियम बॉड़ी है इसकी काफी थिक है तो इस पर हम कुछ भी बना सकते हैं इसको मैं अपने आगे आने वाले वीडियो में यूज करने वाली हूँ तो आप मेरी वीडियो जरूर देखते रहें पैन दिखाती हूं मैं आपको कलर मैंने लिया है यह थोड़ा पीचिश औरेंज कलर है इंडक्शन बेस है आलडा की नीचे ब्रैंडिंग है ऐसे उपर से अच्छा पैन अच्छा पैन है यह अच्छा पैन मेरे पास आलड़ी में पैन लिया है अब जाए यहा पीचा पैन है तो अगर आप breakfast बनाते हैं आपको pancakes या चीला या पराथा खाना पसंद है और आप oil या घी यूज नहीं करना चाहते हैं तो काफी अच्छा product है उसके लिए जो भी चीज़ें ऐसी है कि burn हो सकती है या फिर चिपकती है पैन पे यूज करते हैं तो आप इस पे डेफिनेटली बना सकते हैं अगर आप चापाथीस बना रहे हैं जो नॉर्मल आपका जो तवा होता है उस पे स्टिक नहीं होता है उस पैन पे स्टिक नहीं होता है तो मेक शॉर कि आप उसके लिए वही वाले कुक्वेर यूज करें नॉन स्टिक का यूज तभी करें जब आपको कुछ ऐसी चीज बनानी है जो नॉर्मल आपके कुक्वेर पे चिपकती है और स्पॉयल हो जाती है तो काफी अच्छा प्रोडर्च है काफी यूजफूल है मैंने अपनी वीडियो में ओलर्ड़ी यूज भी किया हुआ है और आगानी वीडियो में भी मैं इसको यूज करने वाली है जबकि मैंने उस पे ध्यान रखा है कि मैं उस पे ऐसी कोई चीज यूज़ ना करूँ तो डिस कलर हो गया था वो उसकी कोटिंग खराब हो गई थी चीज़े उस पे नॉन स्टिक होने के बाद भी चिपकती है तो इसलिए मुझे ये परचेज करना पड़ा दर्वाइस मैंने पहले वंडर शेफ का एक पैन लिया हुआ था बढ़ वो काफी स्पोईल हो गया है ये काफी अच्छा ब्रांड है मैंने इसको दुबारा परचेज किया है तो फिर डेफिनेटली अच्छा ही होगा आपके लिए भी वीडियो हेल्फुल रही होगी और अगर आपको लेना है कुकिंग पैन या कुछ भी कुक फियर लेना है तो इस ब्रांड को आप कंसिडर कर सकते हैं काफी अच्छा है काफी अच्छी वारंटी दे रहा है टो येर्स की वारंटी है और नॉन स्टिक को जब भी आप यूज़ करें मेक शॉर कि आप इस पे जो भी स्पाचुला या स्पून्स यूज़ कर रहे हैं कुकिंग के लिए वो या तो वोडन हो या फिर वो सिलिकॉन बेज़ हो या प्लास्टिक वाले भी हाती है वो हो जो heat resistant हो steel की कोई भी चीज़ आपको इस पे यूज़ नहीं करना है steel spatula या कुछ भी ऐसा आपको यूज़ नहीं करना है इस पे दरवेस coating जो है वो scratch होके खराब हो जाती है so I hope you like the video and comment section में आप मुझसे question पोच सकते हैं अगर आपको इस से related कोई question पोचना है and मैंने और भी cookware का reviews किया हुआ है तो मैं वो end में अपना जो video के end में उसका link दे दूँगी वहां से आप click करके उन videos को देख सकते हैं and thanks for watching, take care, bye bye and make sure कि आप like करे, comment करे share करे and subscribe करे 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 Gosh कि अभी तो करेंक करेंक कि आप